हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Adarsh English Classes में। इस वीडियो में हम class 12 की first poem My Mother at Sixty-six की समरी जानेंगे। सो आइए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सो ये पोएम लिखी गई है कमला दास द्वारा। ये पोएम स्टार्ट होती है, One Friday morning the poetess was driving from her parents home to the Cochin airport. कहने का मतलब है एक फ्राइडे मॉर्निंग के दिन पोएटेस अपनी मॉम के साथ कार में बैठ के कोचिन एयरपोर्ट के लिए जा रही होती है। Her 66 years old mother was sitting beside her. और जो कार में उसकी मॉम होती है जिनकी एज 66 ईयर की हो चुकी है, वो पोएटेस के बगल में बैठी होती है। She was dozing with her open mouth. Dozing, जो उसकी मॉम होती है वो खुले मुंह से झपकी ले रही होती है। The poetess felt pain seeing her pale face like a dead person. और जब पोएटेस ये उनको देखती है तो उनका चेहरा काफी पीला पड़ चुका था उसकी मॉम का, और पोएटेस ये देखकर काफी दुखी हो जाती है। Though this process of ageing is natural but it is painful too. हालांकि जो प्रोसेस है एजिंग की वो नेचुरल है, लेकिन इसे देखते हुए इसे देखना काफी पेनफुल होता है। She started looking outside the growing young trees, the merry children running out of their homes. फिर जो पोएटेस है वो खिड़की के बाहर देखती है कार के, कुछ यंग ट्रीज को देखती है, कुछ बच्चे जो खुशी खुशी घर के बाहर निकल के खेल रहे हैं। This signifies various stages of life which is inevitable. ये दिखाता है लाइफ के डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस को जो कि बिल्कुल जरूरी भी हैं। After reaching the airport the poetess went through a security check. जब पोएटेस एयरपोर्ट पहुंच जाती है तो वो सिक्योरिटी चेक से होते हुए निकलती है। Standing a few yards away, और कुछ दूर खड़े होकर देखती है। She again looked at the cold pale face of her mother. तो दोबारा देखती है लास्ट टाइम जा, जाते वक्त उसके अपने मॉम के चेहरे को देखती है, वो पीला पड़ चुका था। It was as pale as moon in late winter, और इतना पीला पड़ चुका था कि उसे मून से कंपेयर करा गया है। She said to her, see you soon amma, then she smiled and smiled. वो आखिरी बार विदा लेते वक्त अपनी मॉम की तरफ देखती है और बोलती है सी यू सून अम्मा, और स्माइल करती है। Her words and smile shows that she has no idea of her mother's mental state. उसकी जो स्माइल होती है और जो उसके वर्ड्स होते हैं वो ऐसा दिखाते हैं कि उसे अपने मॉम के बारे में और उनकी एजिंग और मेंटल स्टेट के बारे में कोई आइडिया नहीं है, लेकिन अंदर से वह जानती है कि उनकी मॉम की एज काफी ज्यादा हो चुकी है और उसी बात से वो चिंतित भी होती है। सो, ये पोएम की जो आपका पूरी कवर हो चुकी है स्टोरी, अगर आपको समझ में आया है, पूरा कंसेप्ट ढंग से क्लियर हो गया होगा आपका। आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, और if you like the video please subscribe the channel. Thank you.